में प्रिभिएस वीडियो में हम ने देखा पोस्ट कमेंट इन वडपरेस आजका हमारा टॉपिक है पोस्ट डिलिट एंटियो अनले इन वडपरेस तो पहले मैं लोकल उस्ट ओपन कर देता हूं उसके बाद मैं मेरी website open करता हूं लोकलो स्लेस, वर्डप्रेस, उसमें ये पोस्ट है Hello World, यहाँ पर मैं जाता हूँ, लोकलो स्लेस, वर्डप्रेस, उसका admin open करता हूँ, admin open करने के बाद यहाँ पर मैं पोस्ट में जाता हूँ, जहाँ पर हमारी पोस्ट यहाँ पर Hello World है, मैं आपको पहले डिलेट करके दिखा तो hello world जो post है वो उससे पहले हमें trace करना पड़ेगा trace means recycle bin में हमारी post चले जाएगी ऐसा माल लीजिए कि trace का option जो है वो recycle bin है तो trace पे मैं click करता हूँ trace पे click करने से मैं जब post में जाओंगा तब हमें post नहीं दिखाए देगी अब मैं trace में जाता हूँ यहाँ पर trace का option दिया हुआ है जो हमने post trace में रखी वो अब हमें trace में दिखाए देगी यह rate rest में अब यहाँ पर दो option है restore और delete permanently तो restore करता हूँ मैं restore करने से post जो होगी वो जहाँ पे थी all post में वहाँ पर वापस आ जाएगी अब trace में इसको फिर से डाल देता हूँ उसके बाद मैं यहाँ पर trace में जाता हूँ अब जो दूसरा option है delete permanently वो क्या करेगा permanently delete कर देगा means कि उस post को हम restore नहीं कर पाएंगे और वो post कहीं पे नहीं दिखेगी अगर मैं यहाँ से delete permanently कर दूँगा तो वो post कहीं पे नहीं दिखेगी अगर आपको restore करना है तो आप restore कर सकते हैं अगर recycle bin में रखना है means कि trace नाम के folder में रखना है तो आप वहाँ पे भी रख सकते हैं तो इस तरह से हम post को delete कर सकते हैं और trace में रख सकते हैं जिस तरह हमने post को trace और delete किया था उसी तरह हम page को भी ऐसा कर सकते हैं पेज में भी अभी sample page है यहाँ पर sample page हमें दिख रहा है अगर मैं उसको trace में रख देता हूँ तो यहाँ से जो sample page है वो चला जाएगा अब मैं trace में जाता हूँ तो यहाँ पर same option होंगे restore और delete permanently जो कि मैंने बता है उसका use क्या है तो restore करूंगा तो वो वापिस page में चला जा आज हमने देखा post delete and trace in wordpress हमारा next topic है add video and audio in wordpress